तो हेलो गाइस, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel teams always win में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं ICC men's T twenty world cup 2024 match number eight Australia versus Oman, जो कि खेला जाएगा कैनिंगस्टन ओवल ब्रिजटाउन बारबाडोस के ग्राउंड पे। तो भाई इस वीडियो में आपको इस मैच की पूरा डीप में analysis मिलने वाला है। ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर से तो सब वाकिफ़ ही हैं, तो हम बात करेंगे ज़्यादातर ओमान में कौन से प्लेयर्स हैं जिसको आप ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई कर सकते हो। तो पूरा वीडियो अंत तक देखना, बिल्कुल भी वीडियो को स्किप मत करना, आपको एकदम क्लियर इमेज दिख जाएगी कि कौन से प्लेयर आपको लेके चल रहे हैं, कौन सी सिचुएशन में क्या करना है, ऑस्ट्रेलिया बैटिंग करती है तो क्या करना है, ओमान बैटिंग करती है तो क्या करना है। तो पूरा वीडियो अंत तक देखना। चलो शुरू करते हैं। तो भाई सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात, Telegram Channel ज्वाइन कर लीजिए। क्यों इंपॉर्टेंट है देखो भाई, एक तो यहाँ पे फाइनल टीम आपको देनी होती है। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ, आयरलैंड वर्सेस इंडिया का जो मैच था हमने उसमें एक तरफा क्लीन स्वीप किया किया हमने, ठीक है। बहुत अच्छी हमारी टीम गई थी, कैप्टन हमारे बुमराह थे, वाइस कैप्टन मोहम्मद सिराज को बनाया था, अर्शदीप को बनाने वाला था बट मैंने at the end Mohammed Siraj को बना दिया, जिन्होंने कमाल की बॉलिंग करी। अगर आपने स्टार्टिंग में देखा होगा कमाल का स्विंग मिल रहा था। तो ऐसी टीम्स के लिए आप हमारा Telegram Channel जुड़ जाइए, वहीं पर हम फाइनल टीम अपडेट देते हैं। वहाँ पर आपको एक तो पिच का अपडेट दे देते हैं, पिच की रिपोर्ट मिलती है आपको, ठीक है। उसके बाद टॉस अपडेट, चलो वो तो बेसिक सी चीज़ है। उसके बाद पिच के बारे में आपको एकदम analysis बताया जाता है, साथ में पिच की फ़ोटो दी जाती है जिसको यूज़ करके आप अपना analysis भी कर सकते हो। तो ये सब बेनिफिट्स होते हैं, साथ में ग्रैंड लीग की टीम्स मिल जाती हैं। बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हैं Telegram Channel के। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अभी के अभी जाके ज्वाइन कर लो, बिल्कुल भी यहाँ पे मिस मत करना। तो यहाँ पे कुछ की स्टैट्स लेके आया हूँ, की फैक्ट्स लेके आया हूँ आपके लिए। तो मार्कस स्टोइनिस का भाई 51 का एवरेज है, 206 रन करे हैं आठ इनिंग में और चार बार नॉट आउट है। तो भाई टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में काफ़ी अच्छा कर रहे हैं। उसके बाद डेविड वार्नर का देखो आप भाई 289 रन सिर्फ और सिर्फ सात इनिंग्स में, जिसमें से three plus fifty plus score है और बेस्ट इनका शायद 89 का है, ठीक है। उसके बाद एडम जैम्पा ने 23 विकेट्स लिए हैं सिर्फ और सिर्फ चौदह मैचेस में। तो ये काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस है इनका। तो इन प्लेयर्स पे आप खास ध्यान के रखे चल सकते हो। बाकी हल्की टीम के साथ मैच है तो सभी प्लेयर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं जो भी बैटिंग बॉलिंग करेंगे। पिच रिपोर्ट की बात करते हैं तो भाई ये मैच, ये ग्राउंड यहाँ पे बेसिकली जाना जाता है हिस्टोरिकली अपने हाई स्कोरिंग के लिए, हाई स्कोरिंग नेचर के लिए जाना जाता है। बट जो पहले मतलब लास्ट मैच तो स्कॉटलैंड वाला था, उसके पहले जो मैच हुआ था वहाँ पे थोड़ा सा लग रहा था कि स्लो विकेट है। इनफैक्ट जो लास्ट मैच हुआ था उसमें भी थोड़ा सा स्लो विकेट लग रहा था, बट हाँ ओवरऑल आप बैटिंग के ही फेवर करके चल सकते हो, स्पेशली अगर इंग्लैंड ऑस्ट्रेलिया बैटिंग करती है ओमान बैटिंग करते हैं तो आप ज़्यादा बैटिंग को फेवर करके नहीं चल सकते, ठीक है। तो अब आपको ऑस्ट्रेलिया के बॉलर्स और टॉप ऑर्डर इसका ऑस्ट्रेलिया का टॉप ऑर्डर, ऑस्ट्रेलिया के बॉलर्स और एक दो चीज़ आप ले सकते हो, एक दो प्लेयर ओमान से। वेन्यू स्टैट्स की बात करता हूँ, टोटल मैचेस 24, जिसमें से बैटिंग फर्स्ट ने सोलह जीते, तो आप इसे अंदाज़ा लगा सकते हो जैसे जैसे गेम चलती है विकेट स्लो होता जाता है। एवरेज देखोगे तो एवरेज स्कोर 157 का है जो कि ठीक ठाक है। अभी आईपीएल देख के आए हो तो सभी को एवरेज स्कोर ही 180 लगता है, बट वैसा नहीं होता भाई, वन सेवेंटी भी एवरेज स्कोर हाई स्कोरिंग माना जाता है, वन सिक्सटी वन सेवेंटी, ठीक है। हाई स्कोर दो सौ चौबीस यहाँ पे बने हैं, बिलो वन फिफ्टी नौ बार बना है, जिससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि थोड़ा स्लो विकेट भी यहाँ पे रह सकता है। बाकी बाकी 170 से 189 छः बार और 150 से 169 छः बार, अबव 190 तीन बार और अट्ठावन विकटें पेसर्स ने और 62 विकटें स्पिनर्स ने ली, तो जिससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो, वरना पेसर ज़्यादा हाई होते हैं डोमिनेटिंग। आगे ऑस्ट्रेलिया की प्लेइंग इलेवन की बात करते हैं तो भाई David Warner Travis Head open करेंगे। ट्रेविस हेड का कमाल का आईपीएल गया। मिचेल मार्श इनके कैप्टन हैं, Glenn Maxwell most probably two down, Marcus Stoinis है, मैथ्यू वेड विकेट कीपिंग करते हुए नजर आ जाएंगे, टिम डेविड है, पैट कमिंस हैं, मिचेल स्टार्क हैं, गलती से स्टार्क लिख हो गया उसका क्षमा चाहता हूँ। बाकी एडम ज़ैम्पा इनके लेग स्पिनर और Josh Hazlewood. Death bowlers Mitchell Starc, Pat Cummins, Josh Hazlewood और सेम बॉलर्स ही आपको स्टार्ट करते हुए नजर आ जाएंगे, या फिर मिचेल मार्श और मार्कस स्टोइनिस भी स्टार्टिंग में एक आधा ओवर कर सकता है। बाकी रिसेंट फॉर्म देखोगे ऑस्ट्रेलिया का डेविड वार्नर की फॉर्म ज़्यादा अच्छी नहीं है, सिर्फ एक फिफ्टी फोर का स्कोर है, बाकी देखो टोटल फ्लॉप चल रहे हैं। ट्रेविस हेड का अगर देखोगे तो आईपीएल के क्वालिफायर से थोड़ा सा फॉर्म ख़राब हो गया, बट उसके पहले आईपीएल में बहुत अच्छा चल रहे थे। मिचेल मार्श की बात करूँगा तो चार अट्ठारह एक विकेट, अट्ठारह प्लस एक विकेट थी, ज़्यादा अच्छा फॉर्म इनका भी नहीं है। ग्लेन मैक्सवेल की बात करूँगा, इनका भी कुछ ज़्यादा खास फॉर्म नहीं था, ठीक है। मार्कस स्टोइनिस की बात करूँगा, ये अच्छा करके आ रहे थे लखनऊ सुपर जायंट्स के लिए, तो इनको देख सकते हो स्पेशली अच्छे टीम्स के अगेंस्ट। कल तो शायद इनका ज़्यादा रोल भी ना रहे क्योंकि बैटिंग नीचे करते हैं, ओमान के सामने बैटिंग आने के चांसेस कम है। मैथ्यू वेड की बात करूँगा तो विकेट कीपिंग सेक्शन है, इनके भी वही है कि कम है चांसेस क्योंकि बहुत नीचे बैटिंग करेंगे, अच्छा नहीं है। बाकी विकेट कीपिंग से ज़रूर से पॉइंट देके जा सकते हैं, बट बैटिंग से आप इनको अवॉइड ही करके चल सकते हो इस मैच में। कैमरन ग्रीन का भी ज़्यादा अच्छा फॉर्म नहीं है। जॉश इंग्लिस हैं, मोस्ट प्रोबेबली जॉश इंग्लिस नहीं खेलेंगे, उनकी जगह मैथ्यू वेड ही आपको इस मैच में विकेट कीपिंग ड्यूटी करते हुए नजर आएंगे ऑस्ट्रेलिया की टीम की ओर से। तो आगे बढ़ते हैं, टिम डेविड की बात करेंगे तो भाई ठीक ठाक फॉर्म रहा है, ठीक है, क्योंकि नीचे बैटिंग करते हैं, ज़्यादा कुछ बोल भी नहीं सकते, साथ में बॉलिंग भी कर लेते हैं। एश्टन अगर है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स खेलेंगे तो अच्छे पिक रह सकते हैं क्योंकि अच्छे स्पिनर हैं। एडम ज़ैम्पा विकेट टेकिंग गेंदबाज हैं, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के अच्छे ऑप्शन। मिचेल स्टार्क फॉर्म में आ चुके हैं, आईपीएल में आपने लास्ट में देखा ही है। पैट कमिंस कंसिस्टेंटली विकेट्स निकाल रहे हैं। जॉश हेजलवुड भी बहुत अच्छे विकेट टेकिंग गेंदबाज हैं, अच्छे ऊंचे कद के गेंदबाज हैं, अच्छी लेंथ और ओमान के सामने काफ़ी अच्छा कर सकते हैं। नेथन एलिस मोस्ट प्रोबेबली इनको तो चांस नहीं मिलने वाला। आगे बात करता हूँ ओमान की प्लेइंग इलेवन की, तो भाई यहाँ पे कश्यप प्रजापति हैं, नसीम खुशी, आकिब इलियास हैं, जीशान मकसूद हैं, खालिद कैल, आयन खान हैं, मोहम्मद नदीम हैं, मेहरान खान हैं, शामिल अहमद हैं, कलीमुल्ला हैं, बिलाल खान है। स्टार्ट बॉलर्स बिलाल खान, कलीमुल्ला और शकील अहमद कर लेते हैं। साथ में डेथ बॉलिंग में बिलाल खान, कलीमुल्ला और मेहरान खान आपको मोस्ट प्रोबेबली ये डेथ और स्टार्ट बॉलर्स दिखने वाले हैं ओमान की टीम की ओर से। तो भी बात करते हैं ओमान की तरफ से रिसेंट फॉर्म क्या है। तो कश्यप कुमार राइट हैंड बैट्समैन है, तो भाई इनका ज़्यादा कुछ खराब अच्छा परफॉर्मेंस तो नहीं है, ठीक है। उसके बाद खालिद कैल के देखोगे तो काफ़ी अच्छे बैट्समैन हैं इनकी तरफ से, कंसिस्टेंटली आप देखोगे तीस सताईस तीस इतना रन तो है। शोएब खान ने एक फिफ्टी करा, एक थर्टी एट ठीक ठाक बोल सकते हो। नसीम खुशी का रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं है, बट विकेट कीपिंग सेक्शन में और मोस्ट प्रोबेबली ओपन करते हैं तो भाई अगर थोड़े से भी रन बनाएंगे पंद्रह बीस तो अपने को अच्छा पॉइंट दे के जाएंगे, और साथ में अगर कुछ विकेट कीपिंग से पॉइंट। बट देखो ऑस्ट्रेलिया के पेसर्स के सामने टिकना इनका मुश्किल है, क्योंकि मुझे उतना पर्सनली इनका जो कि है टेक्निक उतना अच्छा नहीं लगा कि भाई तेज़ तरार मिचेल स्टार्क वगैरह के सामने खेल पाएँ, बट हाँ ओपन करेंगे तो मेरे हिसाब से आप ट्राई कर सकते हो। बाकी अगर मैथ्यू वेड को लेना चाहते हो तो उनको भी आप ट्राई कर सकते हो। उसके बाद प्रतीक हैं विकेट कीपिंग सेक्शन में, अकीबुल्ला इलायस इनके कैप्टन और इंपॉर्टेंट पिक हैं यहाँ पे, ठीक है। बैटिंग बॉलिंग दोनों से जाके देके जाएंगे पॉइंट। आयान खान है, नीचे आते हैं काफ़ी लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है। मोहम्मद नदीप ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। जीशन मकसूद इनमें से और अकाब इलायस ये दोनों इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि बैटिंग बॉलिंग से दोनों से आपको पॉइंट देके जाने वाले हैं ओमान की टीम की तरफ से। मेहरान खान है यहाँ पे विकटें निकालते हैं, ठीक है। बिलाल खान है, इनको भाई स्टार्टिंग में स्विंग मिलता है तो ग्रैंड लीग में इनको ट्राई करो और, और टॉप ऑर्डर में से दोनों लेफ्ट ही हैं तो टॉप ऑर्डर में से एक आधा ड्रॉप करके आप बिलाल खान को ट्राई कर सकते हो टीम में, ऐसी टीम भी बना सकते हो क्योंकि क्रिकेट है अनएक्सपेक्टेड कभी भी हो सकता है। फयाज भट्ट है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। कलीमुल्ला एक लंबे से गेंदबाज हैं, विकेट निकाल सकते हैं। रफ़ीउल्ला है और शलील अहमद है। उसके बाद शकील अहमद है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स हैं, आप इनको अगर खेलते हैं तो टीम में ट्राई कर सकते हो सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग में। बाकी स्मॉल लीग में तो ज़्यादा कुछ खास इंपॉर्टेंस नहीं है। मोस्ट रन क्वालिफायर स्टैट्स में कश्यप ने वन सिक्सटी फाइव रन करे हैं। जीशन मकसूद जैसा कि मैंने बोला, साथ में अतवले ने रन करे हैं, विकेट कीपर हैं जो कि आकिब इलियास ने भी ठीक ठाक करा। बिलाल खान ने हाईएस्ट विकेट टेकर थे जो कि मैंने बोला, लेफ्ट आर्म गेंदबाज, स्टार्टिंग में स्विंग मिलता है। उसके बाद आकिब इलियास हैं, इन्होंने विकटें भी निकाले। जीशन मकसूद और शकील अहमद ने विकटें साथ में निकाली है। तो जीशन मकसूद और एक आकिब इलियास आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पिक्स होने वाली हैं ओमान की तरफ से। तो आगे चलते हैं और Dream 11 Team की बात कर लेते हैं। तो भाई सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन में बताऊँ, आपके पास यहाँ पे तीन ऑप्शन है, नसीम खुशी है, मैथ्यू वेड और अथवले। इनमें से जो भी खेलता है आप ट्राई कर सकते हो, ठीक है। बाकी देखो मैथ्यू वेड का ऐसा है कि अगर ऊपर बैटिंग करते होते तो, तो हम हंड्रेड परसेंट श्योर थे, बट अभी बैटिंग नीचे करते हैं तो अगर पॉइंट ना दे सके तो उतना वही है। तो नसीम खुशी अगर मैथ्यू वेड बैटिंग पहले करते हो तो आप ट्राई कर सकते हो मैथ्यू वेड को, वरना नसीम खुशी टीम में एक सेफ पिक रहने वाले हैं क्योंकि बैटिंग ऊपर करेंगे। बाकी मिचेल मार्श वन डाउन करेंगे, टीम में ट्रेविस हेड ओपन करेंगे, इंपॉर्टेंट डेविड वार्नर करेंगे। तो भाई ये तीन तो मेरी टीम में रहने वाले हैं। बाकी टिम डेविड काफ़ी नीचे बैटिंग करते हैं, बॉलिंग से ज़्यादा कुछ खास रहने वाला नहीं है। उसके बाद प्रजापति केल हैं, केल इनके हाई स्कोरर थे लास्ट बार, ठीक है। तो केल को आप ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग में तो मत ही करो, स्मॉल लीग में अवॉइड करके चलो अच्छा रहेगा। उसके बाद नदीम है इनका ऑप्शन, और फ्रेसर मैगक नहीं खेलेंगे क्योंकि वो तो रिजर्व्स में है, ठीक है। तो उसके बाद ग्लेन मैक्सवेल हैं, ग्लेन मैक्सवेल को आप ट्राई कर सकते हो क्योंकि बॉलिंग से भी देखे जा सकते हैं, साथ में बैटिंग भी टू डाउन करते हैं, ठीक है। तो उसके बाद जीशन मकसूद और इलाइस, ये दोनों मेरे लिए इंपॉर्टेंट पिक हैं, दोनों को लेने वाला हूँ। खान है, एम खान और एक खान है यहाँ पे, आयन खान और मोहसिन खान। तो दोनों एम खान यहाँ पे पेस करते हुए नज़र आ जाएंगे, आयन खान आपके लिए स्पिनर का रोल अदा यहाँ पे करते हुए नज़र आ जाएंगे। तो इलियास एक अच्छे ऑप्शन है जीशन मकसूद के साथ। बाकी मार्कस स्टोइनिस अगर बॉलिंग करते हुए अजार आसार लगे तो हम मार्कस स्टोइनिस को ज़रूर से लेके चलेंगे। बाकी मिचेल स्टार्क मेरी टीम में रहने वाले हैं, पैट कमिंस, जॉश हेजलवुड ये तो पक्का है, अभी एडम ज़ैम्पा, ठीक है, ये तो मेरे चार टीम रहने वाले हैं। स्पेशली अगर बॉलिंग करते हो तो ये रहने वाले हैं, वरना मैं एक आधी टीम में ट्राई कर सकता हूँ।
कालीमुल्ला या तो बिलाल खान अगर बॉलिंग फर्स्ट करती है ओमान की टीम, ठीक है, क्योंकि ऐसे में क्या होता है कि एक आधा मारने लगे, डेथ में गेंदबाजी करेंगे तो एक आधी विकेट मिल सकते हैं, तो उस एंगल में मैं ले सकता हूँ, ठीक है। बाकी फ़िलहाल के लिए ये अपने ने अब हमने ली हैं। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात करूँ तो यहाँ पे ट्रेविस है, डेविड वार्नर आपके लिए अच्छे ऑप्शन है, मिचेल मार्श। उसके बाद बॉलिंग में अच्छे ऑप्शन आपके पास मिचेल स्टार्क रहने वाले हैं, ठीक है, नई गेंद से बॉलिंग करेंगे जॉश हेजलवुड के साथ, ठीक है। जॉश हेजलवुड और मिचेल स्टार्क को आप कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी दे सकते हो, या फिर ट्रेविस हेड को वाइस कैप्टनसी दे दीजिए, क्योंकि तो अगर 20-25 रन भी करके तो अपना सेफ वाइस कैप्टन है। बाकी पैट कमिंस और जॉश हेजलवुड भी अगर एक विकेट लेके जाएंगे तो अपने सेफ हो जाएगा। बाकी एडम जैम्पा इनको मत भूलना, ट्राई करना, ठीक है, बहुत डिफरेंशियल पिक रहने वाले हैं। बाकी बस ऐसा है कि बॉलिंग मिलनी चाहिए, ऐसा ना हो कि पहले ही आउट हो जाएं, बॉलिंग मिलती है तो विकेटें निकाल के आपको देंगे एडम जैम्पा। तो फिलहाल के लिए वाइस कैप्टन मैंने यहाँ पे ट्रेविस हेड को बनाया है, ठीक है। तो भाइयों फाइनल के लिए ये टीम नहीं है, फाइनल टीम आपको Telegram Channel पे मिल जाएगी, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक आप Telegram Channel से अभी के अभी जाके जुड़ जाइए। तो भाइयों बहुत मेहनत लगी है ये वीडियो बनाने में, तो आपका एक लाइक मिलेगा तो काफ़ी मोटिवेशन मिलेगा, काफ़ी खुशी मिलेगी, तो एक लाइक ज़रूर करके जाना जाते जाते। और टेलीग्राम पे मिलते हैं सुबह, ठीक है, टीम के वक्त पे। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा तो जाते जाते एक लाइक कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में भाइयों, तब तक के लिए ध्यान रखना, good luck and good bye.